जय गुरुदेव। महर्षि वेद विज्ञान विश्वविद्यापीठम के ज्योतिष विभाग द्वारा दैनिक वैदिक पंचांग प्रस्तुत है। आज 4 सितंबर 2024 है। संवत्सर पिंगल है। महर्षि संवत्सर 107वां चल रहा है। विक्रम संवत 2081 है। आयन दक्षिणायन है। ऋतु वर्षा है। मास भाद्रपद मास है और पक्ष शुक्ल है। आज की तिथि प्रतिपदा है। प्रातः आठ बज के छह मिनट पर्यंत, तत्पश्चात द्वितीया तिथि होगी। आज बुधवार है। नक्षत्र उत्तरा फाल्गुनी है। पाँच बजकर तैंतीस मिनट रात्रि पर्यंत, तत्पश्चात हस्त नक्षत्र होगा। आज योग साध्य है जो आठ बजकर बयालीस मिनट रात्रि पर्यंत है, पश्चात शुभ योग होगा। करण बव है जो प्रातः आठ बज के छह मिनट तक है, पश्चात बालव करण होगा। आज सूर्योदय प्रातः पाँच बज के छियालीस मिनट पर हुआ है और सूर्यास्त सायंकाल छह बजकर चौदह मिनट पर होगा। आज राहु काल मध्याह्न बारह बजे से डेढ़ बजे तक है। इस तरह हमने आज का वैदिक दैनिक पंचांग जाना और आइए अब जानते हैं बारह राशियों का राशिफल। मेष राशि के जातकों के लिए आज अनुकूलता का दिवस है। आपके जीवन में सकारात्मक प्रभाव रहेगा। गुरुजनों और माता-पिता का आशीर्वाद प्राप्त होगा। जहां आप अध्ययन कर रहे हैं वहां आपको प्रोत्साहन प्राप्त होगा। यदि किसी नई वृत्ति के लिए आप आवेदन करेंगे तो उस पर अनुकूल प्रभाव प्राप्त होगा। वृष राशि के जातकों के लिए आज अनुकूलता का दिवस है। आपके जीवन में सकारात्मक प्रभाव उत्पन्न होगा। अतिथि आगमन होगा। कार्य क्षेत्र में सफलता का संकेत है। मन अनुकूल रहेगा। चित्त व्यवस्थित रहने से आज अनुकूल परिणाम प्राप्त होंगे।
मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों के लिए आज गुरु का प्रभाव, बुध का प्रभाव आप पर विशेष रूप से पड़ेगा, इसलिए मानसिक रूप से शांति का आप अनुभव करेंगे। किसी से विवाद की दशा में भी विजय आज आपकी ओर झुकी हुई है। शनि देवता का प्रभाव भी आपको प्राप्त हो रहा है, इसलिए न्यायालयीन प्रकरणों में भी अनुकूलता के संकेत दिखाई दे रहे हैं। प्रातः काल उठकर देव दर्शन करें, भगवान गणेश जी का अर्चन वंदन करने से विशेष लाभ प्राप्त होगा। कर्क राशि के जातकों के लिए आज का दिवस अत्यंत अनुकूल है। मन शांत रहेगा, आप सहज और सरल स्वभाव के रहेंगे, इसलिए आज बुध के प्रभाव से गणेश जी आप पर प्रसन्न हैं। गणेश जी के बारह नामों का उच्चारण करें अथवा गणपति अथर्व शीर्ष अथवा गणेश जी का सहस्रार्चन कराकर आप विशेष लाभ प्राप्त कर सकते हैं। कार्य सिद्धि के संकेत दिखाई दे रहे हैं। सिंह राशि। सिंह राशि के जातकों का आज का दिवस मिश्रित फलदायी है। कार्य सिद्धि में आपका मन असहज रह सकता है, इसलिए मन को स्थिर बनाएं, देव दर्शन करें, पूजन करें, अनुष्ठान और जप करें तथा अकारण किसी से वैर न करें। प्रतिकूलताओं की दशा में स्वयं के चित्त को शांत रखना ही एक औषधि है, इसलिए सिंह राशि के जातकों को आज यही परामर्श है कि वे धैर्य का परिचय दें और अपने मन को शांत रखें। कन्या राशि। कन्या राशि के जातकों का आज का दिवस शुभ है। मन अनुकूल बना रहेगा, कार्य सिद्धि के संकेत हैं, यात्रा का कार्यक्रम बन सकता है, नई नौकरी के लिए भी विशेष अवसर प्राप्त होंगे। अध्ययन चिंतन में मन लगाएं, अवश्य सफलता प्राप्त होगी। तुला राशि। तुला राशि के जातकों का आज का दिवस मिश्रित फलदायी है। आप अनुकूल चिंतन करते रहें तथा माता-पिता और गुरुजनों का आशीर्वाद लेकर कार्य करेंगे तो अवश्य ही सफलता प्राप्त होगी। दक्षिण दिशा में अनुकूलता के संकेत दिखाई देते हैं। शिव अर्चन करेंगे, शिव सहस्रनाम का पाठ करेंगे, शिव जी पर बिल्वपत्र अर्पित करेंगे तो विशेष रूप से लाभकारी योग निर्मित होंगे।
वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के जातकों का आज का दिवस शुभ है। आपके जीवन में अनुकूलता का समाचार प्राप्त होगा। पूर्व दिशा में यात्रा का योग बन रहा है। मानसिक शांति बनी रहेगी। अतिथि आगमन से आपका चित्त प्रसन्न होगा। मित्र मिलन से कार्य सिद्ध होंगे तथा नए नए अवसर प्राप्त होंगे। शुभकामनाएं। धनु राशि। धनु राशि के जातकों का आज का दिवस अत्यंत शुभ है। आज रुक रुक करके आपके जीवन में जो प्रसन्नता मूलक क्षण आते हैं उनके विशेष अवसर प्राप्त होने वाले हैं। रुका हुआ कार्य होगा। पश्चिम दिशा से अनुकूलता के संकेत दिखाई दे रहे हैं। भगवान विष्णु का आराधन करने से आपके चित्त में प्रसन्नता रहेगी। विष्णु सहस्रनाम का पाठ करने से विशेष लाभ प्राप्त होगा। आज का दिवस शुभ और मंगलकारी है। मकर राशि। मकर राशि के जातकों का आज का दिवस शुभ है। भगवान गणेश जी की अर्चना वंदना करने से विशेष लाभ प्राप्त होगा। कार्य सिद्धि के योग बन रहे हैं। गणपति अथर्व शीर्ष का पाठ करने से विशेष अनुकूलता प्राप्त होगी। आपकी सेवा में वृद्धि के संकेत दिखाई देते हैं। कुंभ राशि। कुंभ राशि पर शनि का प्रभाव दृष्टिगोचर होता है, इसलिए धैर्य पूर्वक धर्म करते रहें। जो जातक अपने जीवन में व्यवस्थित और अनुकूल आचरण करते हैं, शनि उनको सहायक के रूप में उनके जीवन में प्रतिष्ठा प्रदान करते हैं। यदि आप सहज सरल होकर माता पिता और गुरुजनों की आज्ञा का पालन करते रहेंगे तो निश्चय ही आप शिखरस्थ होंगे। भगवान की कृपा आप पर बरसती रहेगी। दक्षिण दिशा शुभ और मंगलकारी है। मीन राशि। राहु के प्रभाव से आपका चित्त अस्थिर रह सकता है, कार्य सिद्धि में बाधा आ सकती है, इसलिए धैर्य पूर्वक कार्य करते रहें, विचार पूर्वक कार्य करें, लेन देन से बचें। इस प्रकार आज की बारह राशियों के जातकों से यही विनम्र अनुरोध है कि अपने मन को सहज और शांत रखें। भावातीत ध्यान का अभ्यास कर अपनी चेतना को सतोर्मुखी बनाएं। जो सकारात्मक चिंतन से युक्त होते हैं उनके जीवन में सदैव ही सौकर्यता, सरलता, सहजता और प्रसन्नता आती है। जय गुरुदेव।